हेलो फ्रेंड्स, आइए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, find the least number which when divided separately by 15, 20, 36 and 48 leaves 3 as a remainder in each case। क्या कह रहा है कि लीस्ट नंबर <clears throat> बताना है जो 15 से 20 से 36 और 48 से डिवाइड होने पे 3 रिमाइंडर देता है हर केस में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम एलसीएम निकालेंगे डिवाइजर्स के। क्या क्या डिवाइजर इस केस में दिए हुए हैं, 15 दिया हुआ है, 20 दिया हुआ है, 36 दिया हुआ है और 48 दिया हुआ है। ठीक है, तो आइए हम एलसीएम निकाल लेते हैं। हम सबसे पहले जो यूज करेंगे वो किसका यूज करेंगे, 2 का। 15 यहाँ एज it is आ जाएगा, 20 किस में चेंज हो जाएगा, 10 में, 36 उसी तरीके से कैसे चेंज हो जाएगा, वो हो जाएगा 18, 48, 24 में। फर्दर हम 2 फिर यूज करेंगे और अब ये क्या होगा, 15 एज it is यहाँ आ जाएगा, 10 कन्वर्ट हो जाएगा 5 में, 18 9 में, 24 किस में होगा, 12 में। फर्दर हम किससे करेंगे, 3 यूज करते हैं, 3 भी प्राइम नंबर है उसको यूज करते हैं। यहाँ पे क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ये 5 it is आ जाएगा। ये 9 कितने पे रिड्यूस हो जाएगा, 3 में, और 12 किस में रिड्यूस होगा, 4। फर्दर जो हम यूज करेंगे वैल्यू वो है 5, 5 से ये 1 टाइम जाएगा, ये भी 1 टाइम, यहाँ 3 और 4 एज it is आ जाएगा। It means जो इसका एलसीएम आने वाला है वो क्या आएगा, 2 into 2 into 3 into 5 into 3 into 4। ठीक है, ये एलसीएम आया और इसका जो हम प्रोडक्ट निकालेंगे तो वो वैल्यू कितनी आएगी, 720। तो 720 वो वैल्यू है जो 15 से 20 से 36 और 48 से कंप्लीटली डिवाइड होती है। ठीक है, लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि हमें 3 रिमाइंडर चाहिए हर केस में। It means 722 plus 3 means 723 वो वैल्यू है जो 15, 20, 36 और 48 से डिवाइड होने पे हर केस में 3 रिमाइंडर देती है। ऑप्शन 4 इस क्वेश्चन का सही आंसर है।